अपने फोन को आप क्या करें इस्तमाल करें उसको recording mode पर on कीजिए और उस topic को पढ़ाईए फिर अब जब recording सुनोगे तो आपको पता चलेगा कि आपने क्या गलती करी है फिर अपने mistakes को अपनी गलतीयों को देखो अपनी गलतीयों को देखने के बाद उसको review करो और बस उसको आसान करो उसको सही करो और वो आपको हमेशा याद रही है तो